StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का study iq में। मैं हूं आपका दोस्त और एजुकेटर दीपांशु सिंह और आज हम बात करने वाले हैं अमेरिका के बारे में, जिन्होंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट इशू किया है इंडिया और Pakistan के लिए। यह बहुत बड़ा स्टेटमेंट माना जा रहा है और इसको हम थोड़ा ब्रेक डाउन करेंगे, इसका थोड़ा हम एनालिसिस करेंगे कि यूएस एक्चुअली के एक्चुअली में यहाँ पे क्या कहना चाहता है और उसका क्या इंटेंशन है आफ्टर इशूइंग दिस स्टेटमेंट। तो जो यूएस का स्टेट डिपार्टमेंट है, व्हाइट हाउस के जो स्पोक्स पर्सन है, डिप्टी स्पोक्स पर्सन है, उन्होंने एक प्रेस ब्रीफिंग में बोला और उस, इन, इन, उसके अलावा अगर आप जाके देखेंगे जो यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें जाके आप देखेंगे कुछ चेंजेस किए गए हैं। वो क्या चेंजेस हैं? उन्होंने बोला है कि इंडिया जो है वो हमारा एक इनवैल्यूएबल ग्लोबल पार्टनर का स्टेटस दिया गया है, बट साथ ही साथ कंसर्निंग चीज ये है कि Pakistan को अभी भी अपना की रीजनल एलाई मानते हैं। तो अब इसका इंप्लीकेशन इंडिया के लिए क्या होगा, इंडिया की फॉरेन पॉलिसी के लिए क्या होगा, बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन का क्या रुख है, रवैया है टुवर्ड्स द मोदी एडमिनिस्ट्रेशन या Pakistan की एडमिनिस्ट्रेशन को, उसको हम लोग ब्रेक डाउन करेंगे from this point of view. तो चलिए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की, बट उसके पहले अगर आप मेरे कोर्सेज के साथ जुड़ना चाहते हैं तो आप कोड यूज कर सकते हैं डीप लाइव, जहां पे हम लोग डिटेल तरीके से Live Classes में वन टू वन मेंटोरशिप के साथ, आंसर राइटिंग प्रोग्राम के साथ साथ आपको गाइडेंस देंगे फॉर Prelims एंड मेंस। और ये दो साल के लिए कोर्स आपका वैलिड रहेगा अठारह हजार नौ सौ निन्यानवे में। वैसे ओरिजिनल कॉस्ट इसकी is more than thirty five thousand और उसके साथ साथ अगर आप देखेंगे जो अभी डिस्काउंट ऑफर चल रहा है उसके साथ साथ forty five percent plus extra off हो जाएगा अगर आप ये कोड डीप लाइव यूज करेंगे। You can use various modes of payment, EMI, debit card and UPI. साथ साथ आप जुड़ सकते हैं मेरे साथ दीपांशु सिंह डॉट कॉम पे फॉर पीडीएफ, जो टेलीग्राम चैनल है Deepanshu Singh UPSC and Deepanshu Singh official, और इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं फॉर रेगुलर अपडेट्स। उसी के साथ साथ आप मेरी इंटरनेशनल रिलेशंस की बुक भी रेफर कर सकते हैं फॉर योर आईआर प्रिपरेशन। तो वेदांत पटेल साहब हैं, ये जो है डिपार्टमेंट के प्रिंसिपल डेप्यूटी स्पोक्स पर्सन हैं। उन्होंने वॉशिंगटन की जो रिलेशंस है विद न्यू दिल्ली उसके बारे में हाईलाइट करते हुए बताया कि India is an invaluable partner not just in the region but is as it relates to the lot of United States shared priorities across the world. और इसको Pakistan का जो फेमस डॉन न्यूज़पेपर है उसने भी रिपोर्ट किया। उसके अलावा उन्होंने ये भी कोट किया कि जो इंडिया के एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं डॉक्टर एस जयशंकर, उसके साथ साथ जो यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है एंटनी ब्लिंकन, वो भी रेगुलरली टच में रहते हैं। जब भी जरूरत पड़ती है वो लोग बातचीत करते रहते हैं, चाहे वो कोई भी मुद्दा हो, चाहे वो रशिया यूक्रेन वॉर हो, ऑयल सप्लाई हो, एटसेट्रा। और हमें जानना जरूरी है कि इस समय जो इंडिया का सिचुएशन है एज अ ग्लोबल पावर वो और भी बढ़ता हुआ दिख रहा है। स्पेशली आप देखें बहुत इंपॉर्टेंट अगला साल होने वाला है दो हज़ार तेईस, क्योंकि इंडिया ने अज्यूम कर ली है जी ट्वेंटी ग्रुप की प्रेसिडेंसी और इंडिया को एक अलग लीग में प्लेस किया जाता है आज के टाइम पे। इनफैक्ट सीएनएन अगर हम देखें जब वो ब्रॉडकास्ट कर रहा था इस न्यूज के बारे में तो उन्होंने हाईलाइट किया कि even though इंडिया के बहुत अच्छे रिलेशंस है रशिया के साथ। एक नए एशियन पावर का इमरजेंस होते हुए दिख रहा है और वो चाइना नहीं है, वो है भारत। तो सीएनएन की ये बहुत बड़ी रिपोर्ट है और जैसा कि आप देख सकते हैं इसका बहुत ज्यादा क्रेडिट जो है डॉक्टर एस जयशंकर और एनएसए अजीत डोभाल साहब को दिया जा सकता है। जो मोदी जी की जो फॉरेन पॉलिसी है, जो पर्सनल टच वो ऐड करते हैं, उसमें इन इन तीनों का, इन ट्रॉयका बोल सकते हैं हम लोग इसको, ये ट्रॉयका है एक जो मिलके इंडिया की फॉरेन पॉलिसी को लीड कर रहा है, गाइड कर रहा है। इनफैक्ट इसके पहले भी अगर आप देखेंगे, जब जी ट्वेंटी समिट होने वाला था इंडोनेशिया में, उसके पहले एंटनी ब्लिंकन साहब और जयशंकर साहब कंबोडिया में मिले थे और उन्होंने डिस्कस भी किया था बहुत सारे इश्यूज में, चाहे वो रशिया यूक्रेन वॉर हो और जो भी ग्लोबल इश्यूज चलते रहते हैं उसमें क्लोज टच में इंडिया और यूएस की हॉटलाइन है, उसमें वो लोग बातचीत करते रहते हैं। और जैसा कि मैंने बताया कि आप जब डिपार्ट, स्टेट डिपार्टमेंट की अपडेटेड वेबसाइट पेज पे जाएंगे, वहां पे आप देखेंगे कोट अनकोट मेंशन किया गया है कि यूएस इंडिया का जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है वो शेयर्ड वैल्यूज पे बेस्ड है, including a commitment to democracy and upholding the rule based international system. अब इसका देखिए सीधा सीधा मतलब यह है कि इंडिया और यूएस दोनों ही डेमोक्रेसीज हैं। इंडिया वर्ल्ड की लार्जेस्ट डेमोक्रेसी है, यूएस वर्ल्ड की ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी है और दोनों ही रूल बेस्ड ऑर्डर को फॉलो करते हैं, इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस की रिस्पेक्ट करते हैं। जो भी ग्लोबल ऑर्डर होता है कंसेंसस बेस्ड डिसीजन मिल के बातचीत करके चीज़ों को सॉल्व किया जाता है, unlike other countries like China जो जनरली क्या करते हैं, इंटरनेशनल अग्रीमेंट्स को नहीं मानते हैं। उसके अलावा यूएस एंड इंडिया के जो शेयर्ड इंटरेस्ट हैं वो ग्लोबल सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए है, peace and stability, economic prosperity, trade, investment और कनेक्टिविटी को लेके दोनों के जो एम्स हैं वो जुड़े हुए हैं। इनफैक्ट इसीलिए आप देखेंगे जो मेरा फर्स्ट एडिशन था मेरी बुक का इंटरनेशनल रिलेशंस का, मैंने इंडिया और यूएस को हाईलाइट किया था कि कैसे ये नेक्स्ट डेकेड में डिफाइनिंग पार्टनरशिप होने वाली है इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में, और जो लेटेस्ट एडिशन है उसमें मैंने क्वाड पे फोकस किया है। वेल, Pakistan पे ज्यादा अटेंशन फोकस करने की जरूरत नहीं है, बट फिर भी क्योंकि Pakistan को की रीजनल एलाई बोला है यूएस ने, तो उसको जरा ब्रेक डाउन करते हैं। वो की रीजनल एलाई सिर्फ एक मामले में देखते हैं Pakistan को, which is a failed state now as per the global expert, वो है फाइट अगेंस्ट टेररिज्म। वैसे ये आयरनी ही है ना कि जो देश जो खुद ही स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म करे उसको फाइट अगेंस्ट टेररिज्म के लिए अमेरिका पैसा दे। वेल, वो बात ऐसी है कि जब अफगानिस्तान में तालिबान का दबदबा था और जब अलकायदा का इशू चल रहा था, तब यूएस बहुत ज्यादा इनको फंडिंग देता था, आ, आ, जो चाहे वो प्लेन्स हो, चाहे वो वेपन्स हो, चाहे वो फाइनेंशियल एड हो, टू फाइट अगेंस्ट टेरर। जिसमें आप देख सकते हैं जो ये सीएसएफ रीइंबर्समेंट फंड सबसे ज्यादा है, जिसको हम कोएलिशन सपोर्ट फंड भी बोलते हैं, और ये सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूट करता है। जैसे कोई यूएस बेस्ड ऑपरेशन है मिडिल ईस्ट में या वेस्ट एशिया में, तो वहां पे Pakistan के लॉजिस्टिकल खर्चे जो होते थे वो एक तरीके का रीइंबर्समेंट देते थे इनको, आ, उनके जग, उनके you know चाहे वो फ्यूल यूज करना हो, एयर स्ट्रिप यूज करना हो। उसके अलावा सिक्योरिटी रिलेटेड स्पेंडिंग थी और उसके अलावा लगभग इकोनॉमिक रिलेटेड भी स्पेंडिंग एसोसिएटेड है।
तो मेजरली आप देखेंगे जो ये एफ सिक्सटीन लड़ाकू विमान भी जो दिए गए Pakistan को, ये एक्चुअली में अफगानिस्तान बॉर्डर पे तालिबान को और अलकायदा को फाइट करने के लिए दिए गए थे, जिसका आप जानते हैं कि ये यूज करते हैं इंडिया के खिलाफ, जो बालाकोट स्ट्राइक के पहले भी आपको देखने को मिला। तो इसी वजह से डोनाल्ड ट्रंप जब आए थे उन्होंने सी एस एफ रीएम्बर्समेंट बहुत ज्यादा कट कर दिया था फॉर Pakistan, जिसकी वजह से काफी हंगामा हुआ। बट वो कहीं ना कहीं आप देखेंगे उन्हें भी रियलाइज हो चुका था कि ये मिसयूज बहुत होता है फंड का। तो वापस आते हैं यूएस इंडिया पार्टनरशिप पे, और 2022 बड़ा सिग्निफिकेंट ईयर रहा है अगर हम national security adviser Jon Finer की बात माने, और हम ऐसा होप कर सकते हैं कि 2023 उससे भी बेहतरीन होने वाला है, क्योंकि यूएस इंडिया का जो बायलैटरल रिलेशनशिप है वो over the period of time काफी इवॉल्व हुआ है। इवन दो हम रशिया के अभी भी बहुत क्लोज हैं और ये कहीं ना कहीं बात यूएस को चुभती है, लेकिन यूएस को ये बात समझ में आ चुकी है कि इंडिया के बिना साउथ एशिया पे आप देखेंगे कोई और कंट्री डोमिनेट नहीं कर सकती। चाइना इंडिया दो ही ऐसी कंट्रीज हैं, और इंडिया और यूएस के जो थॉट प्रोसेस है, प्रिंसिपल ज्यादा अलाइंड है, क्योंकि चाइना से तो बिल्कुल ही एंटी है यूएस। तो चाहे वो बायलैटरल, रीजनल या इंटरनेशनल प्रॉब्लम्स हो, उसमें कन्वर्जेंस ऑफ इंटरेस्ट देखने को मिलता है बिटवीन इंडिया एंड यूएस, जैसा कि आप क्वाड में भी देख सकते हैं, जो क्वाड मेंबर्स हैं India, US, Australia and Japan, ठीक है। उसके अलावा जी ट्वेंटी में भी देखिए हम लोग बात कर रहे हैं वसुधैव कुटुंबकम की, कि वर्ल्ड जो है वो एक फैमिली है, एक फ्यूचर है हमारा और एक ही धरती है हमारे पास। और जी ट्वेंटी समिट भी जो होगा 2023 में, उसके पहले आप देखेंगे बहुत कुछ इंपॉर्टेंट चीजें होने वाली हैं। एक सीईओ डायलॉग रीस्टार्ट होगा, उसके साथ साथ आप देखेंगे एक सिक्योरिटी डायलॉग भी होगा। उसके अलावा क्वाड समिट होने वाला है 2023 में, और जो जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी है वो काफी जो है चीजें, इंपॉर्टेंट चीजें जो है अपने साथ लेके आएगी, और इंडिया का रोल और भी ज्यादा इंटीग्रेटेड और इंपॉर्टेंट होता चला जाएगा ग्लोबल वर्ल्ड अफेयर्स में। तो <clears throat> अगर हम सिमिलरली बात करें इंडिया की, तो जैसा कि आप देख रहे हैं जी ट्वेंटी हो गया या क्वाड हो गया, वैसे ही एक आई टू you to grouping भी की गई थी, जो अभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बिकॉज एक तरीके से ब्रिज की तरह काम करती है with Israel, UAE, Middle East, America and India. तो ये यूपीएससी मेंस में सवाल भी आ चुका है इसको लेके। और साथ ही साथ अगर हम देखें कि हमारा जो डिफेंस परचेजेस हैं वो भी यूएस की तरफ काफी ज्यादा टिल्ट होता हुआ दिख रहा है, चाहे वो सी वन थर्टी जैसे सुपर हरक्यूलिस प्लेन हो, पोसाइडन एयरक्राफ्ट हो, एनसैम मिसाइल्स हो, आई स्टार एयरक्राफ्ट हो, प्रेडेटर ड्रोन्स हो या हावित्जर गन्स हो। तो भले ही हम अभी भी रशिया से बहुत ज्यादा वेपन्स खरीदते हो, बहुत सारे प्लेटफॉर्म, इनफैक्ट हमारा नेवल प्लेटफॉर्म मोस्टली फ्रेंच और रशियन नेवी पे बेस्ड है, और उसकी वजह से आप देखेंगे कि डोमिनेंस तो अभी भी रशियन एक्सपोर्ट्स की है, बट बहुत कुछ सालों से आप देखेंगे बहुत हद तक जो है रशिया के साथ साथ अब यूएस भी है जो इंडिया का एक मेजर ग्लोबल आर्म सप्लायर बन चुका है। और अगर हम पिछले कुछ यूएस प्रेसिडेंट्स की पॉलिसीज की बात करें टुवर्ड्स इंडिया, तो pivot to Asia Obama administration की एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉरेन पॉलिसी इनिशिएटिव था, जिसमें उन्होंने यूरोप से और मिडिल ईस्ट से फोकस शिफ्ट किया था एशियन देशों की तरफ, स्पेशली इंडिया और आसपास के साउथ ईस्ट एशियन नेशंस और आसियान की तरफ, क्योंकि वो चाहते थे कि अगर एशिया में दबदबा बनाना है, अमेरिका को अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है, तो वो इंडिया और चाइना ही दो कंट्रीज हैं जिनके साथ उन्हें वर्क करना पड़ेगा along with the ASEAN partners. तो यहाँ जैसा कि आप देख सकते हैं कार्टून में बड़े interestingly Barack Obama pivot to Asia लेके ऑफर लेके आए हैं आसियान कंट्रीज के लिए या एशियन एलाइज के लिए, लेकिन साथ साथ यूक्रेन के जो गड्ढे में फंसे हुए हैं और साथ साथ मिडिल ईस्ट के इशू में फंसे हुए हैं। और सिमिलरली जो बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने भी इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी रिलीज करी थी फरवरी 2022 में, उनका ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है जिसमें वो बोलते हैं कि जो फ्यूचर है हमारे देशों का वो बेसिकली डिपेंड करता है free and open Indo Pacific के, और तभी हमारा जो है फ्यूचर जो है फ्लरिश करेगा। तो इंडो पैसिफिक में क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसके बारे में हाईलाइट करेंगे। तो ये पांच मेजर पॉइंट्स इस रिपोर्ट में हाईलाइट किया गया है इन दी इंडो पैसिफिक कि एक एडवांस और free and open Indo Pacific की बात की गई है, building connection within and beyond the region, driving Indo Pacific prosperity, Indo Pacific की सिक्योरिटी को बढ़ाना और साथ साथ रीजनल रेजिलियंस को बिल्ड करना for twenty first century transnational crimes. तो ये मेजर गोल्स हैं इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी के यूएस के इस रीजन को देखते हुए। और अगर आप देखेंगे इंडो पैसिफिक जो है वो अफ्रीका से लेकर साउथ चाइना सी तक फैला हुआ है, उसके ईस्टर्न रीजन तक फैला हुआ है अराउंड द जापानीज कोस्ट, और इसको लेकर चाइना काफी नाराज होता है क्योंकि जो इंडो पैसिफिक का जो जो एरिया है वो काफी एक्सपैंड कर दिया गया है। इनफैक्ट अगर आप देखेंगे जो डिएगो गार्सिया है US naval base, one of the most important naval bases है इंडियन ओशन रीजन में। मॉरिशस की टेरिटरी है शागोस आर्किपेलागो जो ब्रिटिशर्स ने ले ली थी एंड 99 इयर्स की लीज पे दिया हुआ है अमेरिका को। उसके अलावा ग्वादर जो है वो Pakistan का पोर्ट है, चाइना सीपेक वहां से पास होता है। देन उसको काउंटर करने के लिए हमने चाबहार लिया हुआ है, दाकुम पोर्ट हमने लिया हुआ है ओमान में। उसके अलावा आप देखेंगे चांगी बेस है, फिर सबांग पोर्ट इंडोनेशिया में। तो जहां जहां चाइना पहुंच रहा है वहां वहां इंडिया भी उसको काउंटर करने के लिए इंडो पैसिफिक में अपने एलाइज के साथ पहुंच रहा है, चाहे वो ऑस्ट्रेलिया हो या मॉरिशस हो, सेशल्स हो, वहां पे इंडियन नेवल बेसेस भी बने हुए हैं। उसके साथ साथ कभी कभी हो सकता है आपसे Prelims में सवाल पूछ लें, इंडियन ओशन जो रिम एसोसिएशन कंट्रीज हैं, ये सारी कंट्रीज हैं जो इंडियन ओशन को बॉर्डर करती हैं, एक combined security growth and prosperity के एजेंडे को ये फोकस करती हैं। तो दोस्तों आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया, इसको जरूर लाइक करें, शेयर करें। ऐसे ही और भी Geopolitics के इश्यूज को हम लोग उठाते रहेंगे और बहुत जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में। और साथ साथ अगर आप मेरे ही इंटरेस्टिंग ज्योग्राफी एंड Geopolitics के कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं LIVE Foundation Classes में, तो डीप लाइव कोड यूज करना ना भूलें। मैं मिलूंगा सुबह आठ बजे से आपको तीस नवंबर में uh, uh, जो LIVE Foundation Batch 9 है। Till next video, thank you so much दोस्तों एंड जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।